हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है WisdomHub Study पर। इस वीडियो के माध्यम से मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के ऊपर डिस्कस करूंगा। तो ये विषय है हमारा अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना एक scheme है जो कि भारत सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। तो इस ये जो योजना है, जो इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या लाभ है, किन वर्ग के लोगों को ये फ़ायदा पहुंचाएगा, इन सभी के ऊपर हम सभी पहलुओं पर डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो को मैं मैं कुछ विशेष प्रकार के प्रश्नों के माध्यम से कवर करने की कोशिश करूंगा और समझाने की कोशिश करूंगा इस पूरे योजना को। तो आप इसे विशेष प्रकार से सुन सुनकर समझने की कोशिश करिए कि यह आपको किस तरह से फ़ायदा पहुंचा सकता है। तो पहला सवाल है इस प्रकार का कि अटल पेंशन योजना का लाभ कैसे उठा सकते हैं और क्या लाभ होंगे इसके। तो देखिए, अटल पेंशन योजना जिसका एक्रोनिम्स यहाँ पर APY होगा, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद और सामाजिक सुरक्षा scheme है। APY में निवेश करने से रिटायरमेंट के बाद के खर्च करने के लिए आपको नियमित आय मिलती रहे मिलती रहेगी। मतलब ये क्या कहना चाह रहा है? ये कहना चाह रहे हैं कि यदि आप असंगठित मतलब ऑर्गेनाइज सेक्टर के यदि आप एम्प्लॉय नहीं हैं, मतलब आप सरकारी अधिकारी या सरकारी नौकरशाह नहीं हैं, तो आपको इसके बाद भी इस योजना के तहत आपको पेंशन मिलेगी यदि आप 60 वर्ष की उम्र पार कर लेते हैं तो। तो केंद्र सरकार ने जो APY है इसको मई 2015 में शुरू किया था। इससे पहले असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए इस प्रकार की कोई भी योजना नहीं थी। अटल पेंशन योजना में निवेश से रिटायर होने के बाद आप हर माह पेंशन पाने के हकदार हो सकते हैं। APY योजना की सबसे बड़ी खासियत यह है कि अगर आपकी असामयिक मृत्यु हो जाती है, मतलब जो यहाँ पर पेंशन जमा कर, जो व्यक्ति अपना ईएमआई जमा करता है, यदि उसकी मृत्यु हो जाती है या उसके बाद उसकी पत्नी की भी मृत्यु हो जाती है, तो वह उसका पैसा नहीं डूबने वाला। वह उसका पैसा वह व्यक्ति जो जिसको नामित करेगा कि उसको मिलना चाहिए नॉमिनी को, तो वह पैसा उसके परिवार के सदस्यों को मिलने का प्रावधान इसमें रखा गया है। अटल पेंशन योजना में निवेश करने वाले व्यक्ति की मृत्यु होने पर उसकी पत्नी और पत्नी की मृत्यु होने के बाद यह पेंशन जो है उसकी बच्चे को भी मिलेगा। ये इसमें पूरा प्रावधान किया गया है। तो जैसा कि आप देखेंगे इसमें, तो इसमें क्या होगा कि जब आपकी रिटायरमेंट हो जाता है तो आप एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार और पाँच हज़ार प्रति माह न्यूनतम वेतन प्राप्त कर सकते हैं इस योजना के तहत। तो फिर इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर कि रिटायरमेंट हो जाता है आपका, रिटायरमेंट होने के बाद जो प्रावधान है उस प्रावधान में ये सारी जो अंशदान है ये अंशदान आपको मिलता रहेगा। अब हम बात करते हैं किसके लिए है ये अटल पेंशन योजना। तो देखिए, अटल पेंशन योजना में कोई भी भारतीय निवेश शुरू कर सकता है, मतलब कोई भी भारतीय है वह इस योजना में अपने पैसे लगा सकता है, जमा कर सकता है ईएमआई के रूप में। अटल पेंशन योजना में आपको जमा करने के लिए आपके पास बैंक का खाता होना ज़रूरी है, वह सेविंग अकाउंट भी हो सकता है और डाकघर का भी हो सकता है।
APY खाता खोलने के लिए इसे आधार कार्ड से जुड़ा होना भी ज़रूरी है। मतलब आधार कार्ड से जुड़ा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डीबीटी जो है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, इस माध्यम से ये सारा कार्य प्रोसेस किया जाएगा। अटल पेंशन योजना का लाभ उन्हीं लोगों को मिल सकता है जो इनकम टैक्स स्लैब से बाहर है। समझे आप, वह व्यक्ति जो इनकम टैक्स भरता है वह इस योजना में नहीं आ सकता। तो APY खाता खोलने की प्रक्रिया क्या है? तो देखिए, APY खाता खोलने की सबसे प्रारंभिक प्रक्रिया ये है कि आपको बैंक शाखा, पोस्ट ऑफिस, जहाँ पर व्यक्ति का बचत बैंक है वहाँ पर जाकर के संपर्क कर सकता है। यदि नहीं है तो नया खाता खोल सकता है। बैंक, डाकघर या बचत बैंक खाता संख्या जो उपलब्ध कराएगा कराए और बैंक कर्मचारियों की मदद के लिए APY पंजीयन फॉर्म भरेगा वो। फिर आधार कार्ड, मोबाइल नंबर उपलब्ध कराया जाएगा। इस अन, इसका अनिवार्य होगा, क्योंकि यदि आप आधार नंबर नहीं जमा करते हैं, आपका मोबाइल नंबर नहीं जमा करते, तो आपको पर्याप्त इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी, या आपकी संचार सुविधा के लिए कहा गया है। फिर मासिक, तिमाही और छमाही योगदान के हस्तांतरण के लिए बचत बैंक खाता, डाकघर बचत बैंक खाते में आवश्यक राशि रखना सुनिश्चित करना होगा। मतलब आपको यहाँ पर एक विशेष प्रकार का जो अमाउंट रहेगा वो विशेष अमाउंट आपको इसमें जमा करना होगा, तभी आपका जो ये प्रोसेस रहेगा वो कंटिन्यू रहेगा, जिसे ईएमआई के रूप में कहा जा सकता है। फिर इसमें क्या रखा गया, APY में उम्र की सीमा क्या है? तो देखिए, अटल पेंशन योजना में जो उम्र की सीमा है उसके लिए कम से कम छः स्लेब यहाँ पर बांटा गया है। अटल पेंशन योजना का जो स्लेब है उसमें जो उम्र सीमा है वो 18 से लेकर के 40 के बीच में रखी गई है। APY के तहत पेंशन पाने के लिए आपको कम से कम 20 साल तक निवेश करना अनिवार्य होगा। यदि आप मिनिमम 20 साल तक, मैक्सिमम बीस बीस साल तक आप निवेश करते हैं मिनिमम से लेकर के, तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे कि आप 18 साल के हैं अभी, 18 साल से अगले 20 वर्षों तक, मतलब आप यहाँ पर अड़तीस सालों तक यहाँ पर यदि आप ईएमआई जमा करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। फिर आप चाल थर्टी नाइन के हैं, थर्टी नाइन से अभी यदि आप जमा करना चाहते हैं तो आपको ट्वेंटी प्लस एट करना होगा, मतलब फिफ्टी नाइन तक जमा करेंगे आप। तो यदि आप बहुत प्रारंभिक स्थिति में आकर के जमा करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे से यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा। फिर APY में कितना पेंशन मिलेगा? तो देखिए, APY में पेंशन की रकम आपके द्वारा किए गए निवेश के आधार पर निर्भर करता है। अटल पेंशन योजना के तहत कम से कम एक हज़ार रुपये और अधिकतम पाँच हज़ार रुपये मासिक पेंशन मिल सकता है। साठ वर्ष की उम्र में आपको APY के तहत पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा, ये इसमें प्रावधान रखा गया है। तो क्या है APY का फ़ायदा? तो देखिए, आप, आप जितनी जल्दी पेंशन जमा कर मतलब APY से जुड़ेंगे उतना अधिक आपको फ़ायदा मिलेगा। यदि कोई व्यक्ति 18 साल की उम्र में APY से जुड़ता है तो उसे हर महीने एक दो सौ दस रुपये का पेंशन के मतलब निवेश करना होगा ईएमआई के रूप में। रिटायर होने के बाद 60 साल की उम्र से अगल आपको हर महीने पाँच हज़ार रुपये का पेंशन मिलना प्रारंभ हो जाएगा। मतलब यदि आप जितना जल्दी प्रारंभ करते हैं 18 साल की उम्र से तो आपको जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिलेगा। यदि आप जितना लेट करेंगे तो वह जो पेंशन की जो मतलब कह सकते हैं यहाँ पे कि जो राशि है वो राशि कम होती जाएगी। अब यहाँ पर ये तो हो गया किन को मिलेगा, क्या प्रावधान है, किस तरीके से आपको अकाउंट जनरेट करना होगा। अब बात करते हैं कि किनको यह योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो ऐसे लोग जो इनकम टैक्स भरते हैं, मतलब इनकम टैक्स के दायरे में आते हैं, सरकारी एम्प्लॉय हैं, या फिर पहले से ही E P F, E P S मतलब एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड जो होता है, एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट सर्विसेज जो होती हैं, उस योजना का लाभ ले रहे हैं, वे अटल पेंशन योजना का हिस्सा नहीं बन सकते। मतलब यहाँ पर पहले ही स्पष्ट किया गया है कि यह योजना उन लोगों के लिए है जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर से आते हैं। यहाँ पे कुछ कानून है, उस कानून के तहत जो लोग आते हैं उनको भी यह फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो ये कानून है कि कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत जो लोग अंतर्गत आते हैं। फिर कोयला खान भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस, फिर असम चाय बागान भविष्य निधि और विविध प्रावधान उन्नीस सौ पचपन, नाविक भविष्य निधि अधिनियम उन्नीस सौ छाछठ, जम्मू और कश्मीर कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ और भी कोई अन्य वैधानिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम जो है जिसके अंतर्गत जो, जो कर्मचारी आते हैं उनको भी यह लाभ नहीं मिलेगा। फिर हम बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों के ऊपर। तो देखिए, यह APY खाते में नामांकन वितरण प्रदान करना अनिवार्य होगा। यदि ग्राहक विवाहित है या पति या पत्नी डिफ़ॉल्ट नामित हैं होंगे। अविवाहित ग्राहक नामित के रूप में किसी भी अन्य व्यक्ति को मनोनीत कर सकते हैं, पर शादी के बाद उन्हें पत्नी या पति की जानकारी प्रदान करनी होगी। पति या पत्नी और नामित के आधार पर जानकारी प्रदान की जा सकती है। एक फिर दूसरा बात इसमें यह कहा गया है कि एक ग्राहक केवल एक APY खाता खोल सकता है, वो दूसरा खाता नहीं खोल सकता। एक ग्राहक एक वर्ष के दौरान एक पेंशन राशि को बढ़ाने या घटाने के लिए विकल्प चुन सकता है। जैसे कि पहले उसने 210 का ईएमआई लिया था, वो चाहे तो कम कर सकता है या बढ़ा भी सकता है उसकी सुविधा के अनुसार। फिर APY ग्राहकों को पी आर ए एन के सक्रियता खाते में शेष राशि, योगदान, क्रेडिट आदि के बारे में एसएमएस अलर्ट के माध्यम से समय-समय पर जानकारी प्राप्त होती रहेगी। ग्राहक को साल में एक बार खाते का भौतिक विवरण भी दिया जाएगा। मतलब भौतिक विवरण मतलब उसको सारी जानकारी दी जाएगी, आपने इतना रुपये जमा कर दिया है। फिर APY का सालाना भौतिक विवरण भी ग्राहकों के लिए प्रदान किया जाएगा। फिर योगदान, आवास स्थान के परिवर्तन के बारे में मामलों में जानकारी के लिए ऑटो क्रेडिट के माध्यम से बिना रुकावट से प्रेषित किया जा सकता है। योजना केवल भारतीय नागरिकों के लिए है। ग्राहक अप्रैल के महीने के दौरान एक वर्ष में एक बार ऑटो डेबिट सुविधा के मोड से मासिक, तिमाही या छमाही को बदल सकता है। तो ये सारी अगर जानकारी आपके पास है तो आप इन योजना का अच्छे से लाभ ले सकते हैं, ताकि आप इसके बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त कर सकें।
इसके अलावा भी यदि आप अन्य कोई प्रकार की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ये जो नंबर दिया हुआ है, टोल फ्री नंबर है one eight double zero one one zero zero six nine. एक बार और रिपीट कर देता हूँ मैं, one eight double zero one one zero zero six nine. इस नंबर पर कॉल करके आप और भी अतिरिक्त जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने ये वीडियो जो है मैंने जो आप लोगों के लिए बनाया था अटल पेंशन योजना, इसकी स्पष्ट जानकारी आप लोगों को मिल चुकी होगी। तो मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि आपके जो भी नियर एंड डियर फ्रेंड्स हैं जो कि इस प्रकार के जानकारियों से वंचित हैं, उन्हें आप यह वीडियो शेयर करें और उन्हें जानकारी प्रोवाइड कराएं और इस योजना के बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्रोवाइड कराएं, ताकि जो व्यक्ति, जिन लोगों को सरकारी नौकरी नहीं मिली है वह भविष्य सुरक्षित रखना चाहते हैं अपने बुढ़ापे को, तो वह योजना का लाभ ले सके। सो धन्यवाद दोस्तों, मैंने आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाया था ताकि आपको मैं अवेयर कर सकूं। अन्य इसी प्रकार की वीडियोस प्राप्त करने के लिए आप हमारा जो चैनल है WisdomHub Study, इसे सब्सक्राइब करें ताकि आपको अन्य विशेष प्रकार के जो वीडियोस बनाए जाते हैं उसकी जानकारी प्राप्त हो सके। So thank you so much, have a good day. जय हिंद, जय भारत।